हेलो दोस्तों, आज हम आपसे शेयर करेंगे बहुत ही टेस्टी रसीला दानेदार सूजी का हलवा, जिसे हम माखंडी हलवा भी बोलते हैं और ये नॉर्मल सूजी के हलवे से बिल्कुल ही डिफरेंट तरीके से बनता है। खाने में बहुत टेस्टी लगता है। तो रेसिपी को ध्यान से ज़रूर देखना, आपको ये माखंडी हलवा बहुत ही पसंद आएगा। चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा बॉल लिया है जिसमें हम एक कप सूजी डालेंगे। तो मेजरमेंट के हिसाब से यहाँ पर मैंने एक कप सूजी ली है जिसमें हम दो कप दूध डालेंगे। और यहाँ पर मैंने दो कप दूध डाल दिया है। दूध को हम सूजी में अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो यहाँ पर आप चाहो तो एक कप दूध भी ले सकते हो, लेकिन दो कप दूध डालने से सूजी और ज़्यादा अच्छे तरीके से फूल जाएगा। और यहाँ पर हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसको ढककर पंद्रह मिनट के लिए साइड में रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने गैस स्टोव पे कढ़ाई रखी है जिसमें हम दो चम्मच घी डालेंगे। और जब घी अच्छे से पिघल जाए तब हम यहाँ पर डालेंगे आठ से दस काजू और आठ से दस बादाम, जिन्हें मैंने छोटा छोटा कट कर लिया है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने एक कप सूजी ली है तो एक कप घी लेंगे, लेकिन पूरा घी एक साथ नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, जहाँ पर हमें लगेगा वहीं पर डालेंगे। तो यहाँ पर काजू और बादाम को हल्का सा फ्राई कर लिया है और इनका कलर भी चेंज होने लगा है। तो अब हम यहाँ पर डालेंगे पंद्रह से बीस किशमिश और इन्हें भी हम काजू और बादाम के साथ में फ्राई कर लेंगे। तो ये जो माखंडी हलवा रहता है इसमें थोड़ा सा ड्राई फ्रूट और घी थोड़ा ज़्यादा लगता है, इसलिए हम थोड़ा सा ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं। और सारी चीज़ें अच्छे से फ्राई हो गई है, अब हम इन्हें बाहर निकाल लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर हमने ड्राई फ्रूट सारा निकाल लिया है और अब हम यहाँ पर थोड़ा घी और डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो चम्मच घी लिया है और घी को हम अच्छे तरीके से पिघल जाने देंगे, अच्छा गर्म होने देंगे। और अब हम यहाँ पर लेंगे एक कप चीनी। तो जितनी हमने सूजी ली है उतनी ही हम चीनी लेंगे और चीनी को हम अच्छी तरीके से मेल्ट करेंगे। तो यहाँ पर चीनी अच्छे से कैरेमलाइज़ करना है हमको। यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे और मीडियम आंच पर इस तरीके से हम चम्मच को कंटिन्यू चलाते रहेंगे। ज़्यादा देर नहीं लगती है, बहुत जल्दी चीनी मेल्ट हो जाती है। और ये देखिए चीनी कितनी जल्दी मेल्ट होने लगी है, तो आपको कंटिन्यू चम्मच चलाते रहना है। तो यहाँ पर हमें शुरुआत में लगेगा अरे चीनी तो बिल्कुल भी पिघल नहीं रही है, मेल्ट ही नहीं हो रही है, लेकिन आप कंटिन्यू चम्मच चलाते रहना। चार पाँच मिनट के बाद में ये ऑटोमेटिक मेल्ट होने लग जाएगी। और हमें इसे कढ़ाई में बिल्कुल भी चिपकने नहीं देना है। अगर ये कढ़ाई में चिपकेगी तो हो सकता है हमें हलवे का टेस्ट थोड़ा सा कड़वा आने लगे, इसलिए हमें इसे कढ़ाई में चिपकने नहीं देना है, कंटिन्यू चम्मच चलाते रहना है। और ये देखिए चीनी मेल्ट होने लग गई है, लेकिन अभी भी हमें यहाँ पर छोटे-छोटे दाने नज़र आ रहे हैं, तो हम यहाँ पर कंटिन्यू चम्मच चलाते रहेंगे।
तो जैसे कि मैंने पहले कहा था, ये नॉर्मल सूजी के हलवे से थोड़ा डिफरेंट बनेगा। उसमें हम शुगर सिरप बनाते हैं, यहाँ पर हमें चीनी को कैरेमलाइज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पर चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो गई है, लेकिन अभी भी हम इसे दो तीन मिनट के लिए पका लेते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना है, उससे हो सकता हमें हलवे का टेस्ट थोड़ा सा कड़वा आए। तो यहाँ पर मुझे दो तीन मिनट हो चुके हैं इसे पकाते हुए और अब हम यहाँ पर डालेंगे जो हमने दूध में सूजी भिगो कर रखी वो डालेंगे। यहाँ पर आप गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देना है और अब हमें ये जो दूध में भीगी हुई सूजी है हमारी उसे कैरेमलाइज शुगर में अच्छी तरीके से मिक्स करना है। तो शुरुआत में हमें थोड़ी सी ताकत लगानी पड़ेगी मिक्स करने में, लेकिन ये बहुत जल्दी मिक्स हो जाएगी क्योंकि यहाँ पर अभी सूजी कच्ची है इसलिए वो कढ़ाई में चिपकने भी लगेगी, लेकिन हमें कंटिन्यू चम्मच से इस तरीके से मिक्स करते रहना है लो फ्लेम पर। जैसे जैसे सूजी पकती जाएगी वैसे वैसे ये कढ़ाई को छोड़ती जाएगी, मतलब कढ़ाई में चिपकना बंद हो जाएगा। और ये देखिए थोड़ी देर के बाद में जो सूजी है वो कैरेमलाइज शुगर में अच्छी तरीके से मिक्स हो गई है। तो इस तरीके से कंटिन्यू चम्मच चलाते रहना है और सूजी को हमें अच्छी तरीके से पकाना है जब तक कि सूजी का कलर चेंज ना हो जाए या फिर इस हलवे में से घी अलग ना होने लगे। तो यहाँ पर सूजी अभी भी थोड़ा-थोड़ा कढ़ाई में चिपक रहा है, मतलब ये अभी भी अच्छी तरीके से नहीं पका है। और ये देखिए थोड़ी देर के बाद में हलवे का कलर ही चेंज हो गया है, हलवे में से घी सेपरेट होने लगा है, मतलब जो हमारी सूजी है वो अच्छी तरीके से पक गई है। लेकिन यहाँ पर हम इसे चार पाँच मिनट के लिए और लो फ्लेम पर अच्छे से पका लेते हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है गैस की फ्लेम को हाई नहीं करना है, हाई फ्लेम पर हमें इस हलवे को नहीं पकाना है वरना इसका कलर बहुत डार्क हो जाएगा और कच्चा भी लगेगा हमें। तो बिल्कुल पेशेंस के साथ में आप इसे लो फ्लेम पर पकाइए। और ये देखिए थोड़ा सा कलर चेंज हो गया है और बहुत ही दानेदार रसीला सूजी का हलवा बन के तैयार हुआ है। तो अब हम यहाँ पर लास्ट में ड्राई फ्रूट डाल देते हैं जो हमने फ्राई करके रखा है और उसे हम हलवे में अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पर सूजी का जो हलवा है उसका कलर बहुत ही अच्छा है, इससे ज़्यादा डार्क बिल्कुल भी नहीं करना है वरना हो सकता है आपको हलवे का टेस्ट हल्का सा कड़वा लगे, इसलिए ज़्यादा डार्क बिल्कुल भी नहीं करना है। तो यहाँ पर हमने ड्राई फ्रूट भी अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है और अब हम यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा रसीला दानेदार सूजी का हलवा बनके तैयार हो गया है, जिसे माखंडी हलवा बोलते हैं। आप लोग भी इस तरीके से सूजी का हलवा बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। फिर मिलेंगे एक और स्वादिष्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye and thanks for watching.